हेलो दोस्तों, आइए सुनते हैं मालती जोशी की लिखी हुई कहानी शुभकामना। जिस समय आखिरी मेहमान विदा हुए, रात के ग्यारह बज रहे थे। निमंत्रण पत्र में समय सीमा न रखते हुए हमने सौजन्यवश लिखवा दिया था आपके आगमन तक। जनता ने उसे शब्दश मान लिया था। हाल के खाली होते ही हमने श्रांत क्लांत जोड़े को मंच से उतारा, थोड़ा सा मुँह उठाकर होटल भेज दिया। बच्चों ने होटल पैराडाइज में भैया भाभी के लिए एक बढ़िया सूट बुक करके रखा था। नवदंपति से निपटकर मैंने अपने मेहमानों पर दृष्टि डाली। कुछ लोग तो घर जा चुके थे, पर दस बीस अब भी यहाँ वहाँ बिखरे हुए थे। इन्हें घर ले जाना एक समस्या थी। शादी के लिए हमने एक सुमो और एक मैटाडोर ले रखी थी। सुमो में तो फिर भी लोग बैठ जाते थे, पर जिसको भी मैटाडोर में बैठने को कहा उसका मुंह फूल जाता था। बेचारी मारुति मेहमानों को ढो ढो कर बेहाल हुई जा रही थी, पर वह भी इस समय दूल्हा दुल्हन की सेवा में थी। सुनो, ये एकाएक सामने आकर खड़े हो गए। मैं बहुत थक गया हूँ, मैं घर चलता हूँ, तुम लोग सब समेट कर सुमो से आ जाना। थके हुए तो वे वाकई लग रहे थे। पाँच छः दिनों से घर की सारी व्यवस्था उलट पुलट हो गई थी। न ठीक से सो पा रहे थे, न खा पा रहे थे। बदपरहेजी के कारण बीमार पड़ गए थे। दवाइयाँ भी समय पर ले रहे थे या नहीं। एक तो बारात के साथ लखनऊ तक का सफ़र और फिर लौटकर रिसेप्शन की तैयारी। थकना तो स्वाभाविक ही था, पर गृहस्वामी ही चली जाएंगे तो यहाँ क्या होगा। मैं पसोपेश में थी कि ये पास आकर फुसफुसाए, थोड़ा समझने की कोशिश करो, मैं नहीं जाऊंगा तो मैटाडोर में कोई नहीं जाएगा, फिर आधी रात तक इन लोगों को ढोते रहना होगा। न हो तो तुम चली जाओ, मैं रुक जाता हूँ। मेरा जाना तो किसी तरह संभव नहीं था। मैंने उन्हें अनुज्ञा दे दी। तय हुआ कि सोनल और राहुल मेरे साथ रहेंगे। फ़ौरन इन्होंने चाची, ताई, बुआ, मौसी, मामी आदि को इकट्ठा किया और घर के लिए रवाना हो गए। मैंने राहत की सांस ली। मम्मा, मैं इतनी थक गई हूँ कि बस, सोनल ने कहा और स्टेज पर जाकर एक कुर्सी में धंस गई। वाह, क्या आरामदेह कुर्सी है। मम्मा, इस लड़की की चालाकी देखी, राहुल ने कहा। किस खूबी से आपको अपने मन की बात बता रही है। पर देवी, थोड़ा तो सब्र करो, मेरा न सही मम्मी पापा का ही ख्याल करो। बेचारे अभी एक शादी से उभरे नहीं हैं और तुमने अपनी अर्जी लगा दी। बकवास मत करो, मैंने सिर्फ कुर्सी की बात की थी। And really it is so comfortable. सच कहूँ राहुल, मेरा भी मन वहाँ बैठने का बल्कि पसरने का हो रहा है। इतनी देर तक खड़े खड़े पाँव जम गए हैं और मुस्कुराकर जबड़े तन गए हैं। तो तुम भी आ जाओ ना मम्मा, धत, लोग क्या कहेंगे? बैठ जाओ मम्मा, अब कौन आएगा? राहुल ने कहा। और आएगा भी तो समझ जाएगा कि वह इतना लेट पहुंचा है कि दुल्हन बूढ़ी हो गई है। खबरदार जो मेरी मम्मी को बूढ़ी कहा, सोनल चीखी। अरे कहने देना, सास बन गई हूँ, साल भर में दादी भी बन जाऊंगी, बुढ़ापे में कसर क्या है। लेकिन बेटे, हम लोग क्या यहाँ कुर्सियों का मुआयना करने के लिए रुके हैं? ये सब समेटेगा कौन? समेटने को है ही क्या मम्मा, ये इतने सारे बुके जी तो हैं। पड़े रहने दो, घर पर क्या बगीचा लगाना है? सोनल बोली। इससे तो अच्छा था कुणाल के साथ ही रखवा देते, उसका कमरा सज जाता। आप भी मम्मा पता नहीं कहाँ की कौड़ी ले आती हैं। भैया का कमरा क्या इन फूलों का मोहताज है? वह तो ऑलरेडी महक रहा होगा। पता है, अकेले फ्लावर डेकोरेशन के डेढ़ हज़ार दिए हैं। डेढ़ हज़ार? मेरी आंखें आश्चर्य से फैल गई। प्लीज़ मम्मा, पापा को मत बताइएगा। It is on me, Rahul गड़गड़ाया। It is on we, Sonal चीखी। हाँ बाबा, it is on we, यह हम दोनों की ओर से भैया भाभी को तोहफा है। चलो ठीक है, पर अब बताओ इन तोहफों का क्या करें? यह भी एक सोचने वाली बात है। इससे तो अच्छा था सचमुच के तोहफे ही ले लेते। पापा ने नाहक कार्ड पर नो प्रेजेंट छपवा दिया। वे लोगों को टैक्स नहीं करना चाहते थे। तो आप क्या सोचती हैं ये बुके फ्री में आते हैं? इनमें से छोटे से छोटा भी पचहत्तर से कम का नहीं है। और वो वो नीले गमले वाला तो ढाई सौ का होगा। सोनल बोली। हमारे प्रिंसिपल रिटायर हुई थी तब हम लाए थे। पता नहीं तुम्हारे पापा को ये क्या जिद सवार हो गई थी। मैं कहती हूँ लोग कोई भीख मंगे हैं जो खाली हाथ तुम्हारे यहाँ खाने चले आएंगे। कुछ न कुछ तो आदमी देता ही है। यह तो प्रेम का सौदा है। आपके यहाँ शादी है तो हम देंगे, हमारे यहाँ हो तो आप देना, हिसाब बराबर। इन्हें पता नहीं क्यों संकोच होने लगता है। रिश्तेदार नाराज हुए सो अलग, और अब ये इतने सारे फूल, क्या होगा इनका? बेचारे, they have such a short life. Sonal भावुक हो रही थी। इससे तो अच्छा था कि मिल्टन के jug, dinner set, picnic set, steel के डोंगे, चीनी के फ्लावर वॉज, पीतल के धूप दीपदान और टेबल लैंप्स इकट्ठा कर लेते, कुछ तो काम आते। सोनल का दहेज ही तैयार हो जाता। मारूंगी हाँ, सोनल भाई पर चपटी। बड़ी मुश्किल से उसे शांत किया जा सका। अरे ये प्रेजेंट वाले आइटम दहेज में देंगे ना तो रोज़ हमारा उद्धार होगा। हम लोगों की जब शादी हुई थी ना तो पापा हाइडल प्रोजेक्ट पर थे। हम लोगों की बिजली फ्री थी तो पता है दर्जन भर हॉट लैम्प, आधा दर्जन इलेक्ट्रिक प्रेस, दो ओवन, सारे बिजली के उपकरण मिले थे, पर एक भी काम नहीं आया। जब भी किसी चीज़ को काम में लिया पूरे घर का फ्यूज उड़ जाता। सुधरवाने जाते तो दुकानदार कहता, ये लेने देने वाली चीज़ें हैं, सब शो की होती हैं। आप तो डब्बे खोलिए ही मत, कहीं उठाकर दे दीजिए और गाली खाइए। मम्मा, ये लोग झालर वालर उतार चुके, अब कुर्सियाँ उठाएंगे, जल्दी बताइए क्या तय किया। तय क्या करना है, इन फूलों का क्या करना है? पड़े रहने दो, घर में जगह भी है। तो फिर चलो। हम लोग शॉल पर्स वगैरह समेटकर बाहर आ गए। मैं और सोनल तो गाड़ी में भी बैठ गए, पर राहुल वहीं खड़ा रहा। क्या हुआ? मम्मा, यह बहुत अन्याय हो रहा है। कैसा अन्याय? लोगों ने ये फूल कितने प्रेम से दिए थे, उनकी शुभकामनाओं के प्रतीक हैं ये। उनका इस तरह निरादर करना अच्छा नहीं लग रहा। इन लोगों को तो कोई कद्र नहीं है, उठाकर फेंक देंगे। डोंट वरी, ये तो औने पौने दाम में उसी फ्लोरिस्ट को बेचकर पैसे खड़े कर लेंगे। Come on, don't be emotional, Sonal ने कहा। हाँ, मंदिरों में भेंट सामग्री पिछले दरवाजे से तुरंत दुकानों पर पहुंच जाती है कि नहीं, उसी तरह। फिर भी मम्मा दो चार तो ले ही लो। राहुल भीतर गया और दो मिनट बाद ही उसकी आवाज़ सुनाई दी, मम्मा प्लीज़ कम here. घबराकर हम दोनों माँ बेटी और ड्राइवर हॉल की ओर भागे। राहुल उन असंख्य फूलों के बीच बैठा हुआ था। उत्तेजना से उसका चेहरा लाल हो रहा था। उसके हाथ में एक भोपाली कामदार बटुआ था जो उसने चुपचाप मुझे पकड़ा दिया। बटुआ मैं फ़ौरन पहचान गई। दुल्हन की हर साड़ी के साथ मैंने मैचिंग पर्स या बटुआ रखा था, उन्हीं में से यह था। यह तो श्रेया का है। हाँ, श्रेया का ही है, खोलकर देखिए। खोलकर देखा तो मेरी आंखें पथरा गई, पाँव कांपने लगे। मैं धम से वहीं फर्श पर बैठ गई। बटुए में जड़ाऊ कंगन, झुमके और सतलड़ा हार था। कितने शौक से चीज़ें बनवाई थी उसके लिए। इनसे कितनी तकरार हुई थी, कितना डांटा उन्होंने। घर में एक लड़की ब्याहने को है, एक और बहू आने वाली है, तुम तो जैसे एक ही पर सब कुछ लुटाने चली हो। उन्हें पता चलेगा तो पता नहीं क्या सुनना पड़ेगा। दबे स्वर में बच्चों से कहा, देखो पापा से कुछ मत कहना, घर में इतने सारे मेहमान हैं, सबके सामने शुरू हो जाएंगे, नई नवेली बहू की किरकिरी हो जाएगी। और अभी कुणाल से भी कुछ मत कहना, वह भी बिल्कुल बाप पर गया है, बोलने पर आता है तो आगे पीछे कुछ सोचता नहीं है। और सच तो यह है कि अभी श्रेया से भी मत बताना। सोनल, तुमसे खास तौर पर कह रही हूँ, जरा उसे भी अपनी गलती का एहसास होने दो। इतनी बड़ी लड़की और इतनी गैर जिम्मेदार। अरे कैसे पाई पाई जोड़कर मैंने एक एक चीज़ें बनवाई हैं, कोई मुझसे पूछे, वो तो पराए घर से आई है, क्या दर्द होगा। अब चलें, मैंने कहा और बटुआ छाती से लगाए भारी कदमों से उठ खड़ी हुई। लग रहा था जैसे किसी ने मेरा सारा उत्साह, सारी शक्ति निचोड़ ली हो। हम लोग चलने के हुए तो देखा सोनल दूसरी ओर मुंह की सुबक रही है।
अब तुम्हें क्या हुआ? मैंने चिढ़कर कहा। मुझे लग रहा था कि मेरी सहन शक्ति चुक गई है। मम्मा मम्मा प्लीज़ भाभी से कुछ मत कहिएगा। वो खुद जाते समय मुझे संभलवा गई हैं। खाना खाते समय मैंने ही इसे फूलों में छिपा दिया था। सोचा था जाते समय उठा लूँगी और याद ही नहीं रहा। बेवकूफ़, जानती है आज कितने की चपत पड़ने क्यों थी? तुमने तो कह दिया याद नहीं रहा। मम्मा प्लीज़, राहुल ने सचमुच हाथ जोड़ लिए। बहू के लिए तो तुम खून के घूंट पीकर रह गई थी, अब बेटी पर क्यों बरस रही हो? बस अब किस्सा ख़त्म, चलिए गाड़ी में चलकर बैठिए। मैं और बजरंग फूल उठवा कर लाते हैं। सारे फूल? हाँ सारे फूल। मम्मा ये किसी की शुभकामनाएं हैं, इन्हें हम ठुकरा कर चले जा रहे थे। सचमुच चले ही जाते तो सोचो क्या होता। सच, चले ही जाते तो क्या होता। मुझे तो सोचते हुए भी डर लग रहा है।